प्रकाश डालना चाहूंगा भुपेद्दर जी आपका प्रस्ण अतीस रेष्ट है यह भारत भूमी देव भूमी है और हमारे भारत में नेनेकु प्रकार के ब्रत और तेवार और महापर्व मनाये जाते हैं अन्या नेनेकु प्रकार की बिविद्धताएं हैं हम सभी बड़े हरसोलास के साथ बड़ी प्रसंदता के साथ मनाते हैं और छट महापर्व यह कार्तिक सुक्लपक्च में आता है ठीक दीपावली के तुरंत बाद छट महापर्व का प्रादुर्भा होता है यह लोकास्था का विसे है प्रावली महापर्व के बाद छट महापर्व का आगमन होता है यह लोकास्था का पर्व है और सनातन धर्व में इस पर्व का विसेश महत्व है इस पर्व में हमारी माताएं बड़े स्रद्धा के साथ बड़े निष्ठा के साथ और बड़े परिस्रम के साथ भगवान सूरी की अरधना करती हैं और भगवान सूरी कलिकाल के प्रतिक्ष देवता हैं और सूरी की अरधना करने से ब्यक्ति के ब्यक्तित्व का अभिकास जीवन में धनधान की ब्रधी और सात्यविक संतान सात्यविक जीवन और मन बुद्धिचित तीनो सुध और पवित्र होता है तीसे छट महापर्व का विसेश महत्व यही है कि जो ब्यक्ति इस महापर्व में स्रद्धा के साथ विश्वास के साथ ब्रत करता है तो विसेश भागिसाली तो है ही किन्तु ब्रती का जो दर्शन करता है वो सास के द्रश्टी से वो भी स्वभागिसाली और पुर्णिका भागी हो जाता है तो मैं अध्यात्मिक संदेश के सभी दर्शकों से कहना चाहूँगा कि आप इस महापर्व में आवस्य समलित हों आप ब्रत नहीं कर पा रहे तो इतना प्रयास करें कि घाट में जाकरके प्राता है ब्रत करने वाले महापुर्षों का दर्शन मात्र करें तो दर्शन मात्र करने से आपका भी कल्यान का मार्ग प्रसस्त हो जाएगा जैमातर बहुत धन्यवाद पर इतनी महत्मुन जानकारी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैनल पर पंड़ाजी से और जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और नीचे दिये गए नंबर पर पंड़ाजी से संपग करें जैन्यवाद